आप किसी की यादों से उबरना चाते हो किसी व्यक्ति को भूलना चाते हो तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि उस व्यक्ति की यादे आपको इतना परहसान क्यों करते है उस व्यक्ति के बारे में बार बार आप सोचते हो तो वो व्यक्ति इतनी गहराई तक आपके मैंड में अभी तक क्यों है हाला कि उनके साथ आपका break up हो गया है या कुछ भी आपका relation खतम हो गया है तो इन चीजों से आप कैसे बाहर आ सकते हो उस व्यक्ति को पूरी तरह से कैसे भूल सकते हो कुछ लोगों को यह बिल्कुल impossible लगता है और कुछ लोगों के लिए impossible हो जाता है क्योंकि वो कुछ गलत चीजे करते हैं सबसे पहली गलती अगर आप उस इंसान को प्यार करते थे और उनके साथ break up हो गया है और आपको पता है कि कभी भी आप दुनों का relation नहीं बनेगा तो उस इंसान के साथ कोई तरह का contact ना रखे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो उनको friend बना लेते हैं तो आप हमेसा उनके सामने रहोगे उनका आपके पाँ number है तो कभी ना कभी आप ओ number देखोगे कोल करने का मन होगा यह गल्ती होगी फेस्बुक पर उनके साथ connect होता है इस्टाग्राम पर उनके कुछ ऐसे दोस होते हैं उनके साथ भी आप connected होते तो वह कि आपको देखोगे बार बार यह चारी चाहिज़े आपको उनकी याद दिला थी उनकी कोई चीज है आपके पास नहीं होनी चाहिए जो आपको उनकी याद दिला है लेकिन यह मुश्किल काम नहीं अगर आप उस इंसान को रियल में भूलना चाहते तो आप भूल सकते हों यहां पर गल्ती यह होती कि जब हमें उस इंसान से प्यार होता है तो हम यह गल्ती कर देते कि उस इंसान को अपन लोगों के साथ बाटशीत करना अच्छा नहीं लगता है आप लोगों के साथ बाहर नहीं जा रहे हो किसी के साथ बात नहीं करें, यह दूसरी गलत बात, अगर आप घर से बाहर निकलते हो, तो बाहर आप दूसरी लोगों को देखते हैं, ट्राफिक को देखते हैं, तो उनको देखकर आपके मैंड को दूसरा खयाल आएगा, घर में बेट कर आप कुछ दिखेगा ही नहीं, और पर आपके जो विचार हैं वो चेंज ही नहीं होगे, उसी व्यक्ति पर अठके रहेंगे, अगर कोई दूसरा इंसान मिलेगा, वो आपको कोई बात कहेगा, तो आपका मैंड उस पर ध्यान देगा, आपका मैंड थोड़ा सा डायवर्ट होगा, तो यहाँ पर आपके मैंड को ट्रेनिंग देनी है, दीरे-दीरे उस व्यक्ति के विचारों से उसे डायवर्ट करने के लिए, जो रूटीन होता है, आपका जो काम होता है, इसमें सबसे दद आपको इफेक्टिव करता है, तो उसको ब्रेक ना करो, उनको कभी भी ब्रेक ना करो, क्योंकि जब कभी आप कि आप काम करते हो ना तो आप मार करते हो कि उस समय तक आप कुछ चीज vlogs जाते हो तो यहां पर आपका मन और दूसरे को बढ़ाने से थोड़ा सा हलका हो तो कोई ऐसा इंसान जिसके उपर आपको बहुत ज़्यादा ट्रॉस्ट है बहुत ही आपसे क्लोज है उस इंसान के साथ आपनी परिष्टानी अपना दुख बार सकते हैं यह 100% स्योर है कि आपका दुख किसी को बताने से हलका होता है इसी को भूलने के लिए सबसे तीन इंपोर्टन चीज है जो मैं आज आपको बताना जा रहा हूं पहली है ट्रावेलिंग दूसरी है जीम और तीसरी है रीडिंग तीनों ही आपको बहुत ज़दा हेल्प करेगी लेकिन ऐसी सिच्चुशन में ऐसी परिष्टाने में किसी भी इंसान को ना ट्रावेलिंग करना अचा लगता है ना जीम जाना अचा लगता है ना रीडिंग करना अचा लगता है लेकिन आपको रीडिंग से स्टार्ट करना होगा उसके बाद ट्राविलिंग और उसके बाद आपको जीम स्टार्ट करना होगा बहुत जाता इफेक्टिव है तीनों जीए क्योंकि आप बाहर जाते हो तो नहीं लोगों को देखते हैं नहीं जगा को दे पर सपोर्ट मिलेगा, वो मेंटल सपोर्ट भी मिलता है, इसान के साथ आपको बुरा एक्सपरियेंस हुआ है, हो सकता है दोस्तों के साथ, दूसरी लोगों के साथ, आपके अच्छे एक्सपरियेंस, आपको इन चीजों में से उबारने में काफी आपकी हेल्प कर सकते हैं, दोस्तों मैं उमेद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए होगा, आपको वीडियो अच्छा लगा है इसे लाइक करें, इसके बारे मैं कुछ कहना जाते हैं तो कॉमेट करें, वीडियो चानल पर पहली बार आए तो आपकोस इसे लिए को सब्क्राइब करना है, ठेंक य आपकोस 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 आप